Hey guys, welcome back to Manisha commerce classes. आज हम अपना financial management का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे, that is functions of finance. उससे पहले मैं आप सबसे कुछ बात करना चाहती हूँ। कुछ स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैम ये नोट्स हैं जो वीडियो के वो कहाँ से मिलेंगे, नोट्स प्रोवाइड करवा दीजिए। तो हमारा एक telegram channel है Manisha commerce classes के नाम से, मैंने उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उस telegram channel में मैंने ऑलमोस्ट सभी वीडियोस के नोट्स डाले हुए हैं और जो इस वीडियो के नोट्स होंगे वो भी डालूँगी और जो अपकमिंग वीडियोस के नोट्स होंगे वो भी उस telegram channel में मैं अपलोड करती रहूँगी, आप वहाँ पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम functions of finance. हमारा आज का टॉपिक functions of finance. जो फंक्शंस है फाइनेंस के वो थ्री टाइप्स कहते हैं। First is investment decisions, second is financing decisions and third is dividend decisions. हमने फाइनेंस के बारे में डिस्कस कर लिया है, मैं इसकी three four videos already upload कर चुकी हूँ, तो आप वहाँ पर जाके देख सकते हैं। नीचे लिंक मैंने वो भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इसकी पहले की वीडियोस का। हमारा फर्स्ट फंक्शन है इन्वेस्टमेंट डिसीजन। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में मेनली हमें क्या देखना होता है कि हमें जो फाइनेंस एक्वायर करना है वो क्यों एक्वायर करना है, राइट। हमें जो इन्वेस्ट करना है पैसा वो कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, कितना पैसा इन्वेस्ट करना है। क्योंकि जब हम देखते हैं कि हमें पैसा एक्वायर करना है तो मेनली हमारा क्वेश्चन क्या आता है कि हमें कितना फाइनेंस एक्वायर करना है, राइट। कितना फाइनेंस एक्वायर करना है, कहाँ से करेंगे, वो तो बात की बात है। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमें फाइनेंस चाहिए कितना, क्यों चाहिए, कितना चाहिए, राइट। तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन में हमें इसी क्वेश्चन का आंसर मिलता है कि क्यों चाहिए, कितना चाहिए। लाइक हम हमें लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, लॉन्ग टर्म को हम कैपिटल बजटिंग डिसीजंस भी बोल देते हैं। जैसे कि हम कहते हैं कि हमें प्लांट में इन्वेस्ट करना है, मशीनरी में इन्वेस्ट करना है, बिल्डिंग में इन्वेस्ट करना है, किस चीज़ के लिए चाहिए। क्योंकि अगर लाइक हम बिल्डिंग खरीदते हैं या प्लांट एंड मशीनरी खरीदते हैं तो कम से कम दस पंद्रह साल के लिए तो उसमें हमारी इन्वेस्टमेंट लगी जाएगी। ये तो है नहीं कि हमने आज खरीदा और कल बेच दिया, राइट। या फिर हम शॉर्ट टर्म सोर्सेज के लिए चाहिए, जैसे कि हम कह सकते हैं कि working capital. Short term means हम कहते हैं कि हमारे डेली की जरूरतें होंगी, लाइक रॉ मटेरियल खरीदना है, वेजेस पे करनी है, सैलरीज पे करनी है, डेली के जो हमारे मेंटेनेंस चार्जेस हैं वो पे करनी है, उसके लिए चाहिए। या हमें अपने लॉन्ग टर्म यूजेस के लिए चाहिए, जैसे कि प्लांट एंड मशीनरी, बिल्डिंग वगैरह, राइट। जब हमें ये पता लग जाएगा कि हमें चाहिए क्यों पैसा, लॉन्ग टर्म यूज के लिए चाहिए या शॉर्ट टर्म यूज के लिए चाहिए, फिर उसके बाद हम क्या देखते हैं कि हमें पैसा कितना चाहिए, राइट। हमें पैसा कितना चाहिए, क्यों चाहिए। क्योंकि जब हमें ये पता लग जाएगा कि जब हमें लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए या शॉर्ट टर्म के लिए चाहिए, उस हिसाब से हम अपना financing decisions लेंगे। उस हिसाब से हम ये देखेंगे कि हमारी जो नीड है वो कितनी है, किन कितने टर्म के लिए है, उसके हिसाब से ही हम अपने आगे के डिसीजंस लेंगे। लाइक कि हमें जो लॉन्ग टर्म यूज के लिए पैसा चाहिए वो हम लॉन्ग टर्म सोर्सेज से एक्वायर करेंगे, राइट। शॉर्ट टर्म यूज के लिए चाहिए तो वो हम शॉर्ट टर्म सोर्सेज से एक्वायर करेंगे।
जो सोर्सेज हैं फाइनेंस के, सोर्सेज हैं जो फाइनेंस के, उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम सिर्फ डिसीजंस के बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से डिसीजंस हैं, राइट। इन्वेस्टमेंट डिसीजन समझ आ गया आपको। इन्वेस्टमेंट डिसीजन में मेनली क्या है, हमें ये देखना होता है कि जो पैसा इन्वेस्ट करना है हमें वो कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, राइट। कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, लाइक प्लांट एंड बिल्डिंग में इन्वेस्ट करना है, मशीनरी में इन्वेस्ट करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है और कितने टाइम के लिए इन्वेस्ट करना है। इसमें हम बस अपने यही क्वेश्चंस के आंसर ढूंढते हैं। उसके बाद जब हमें, जब हमें ये क्लियर हो जाएगा कि हमें पैसा कितने टाइम के लिए इन्वेस्ट करना है और कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, उसके बाद हम कौन सा डिसीजन लेंगे, financing decision. Financing decision में हम क्या करते हैं, फाइनेंस को एक्वायर करते हैं, राइट। फाइनेंस को एक्वायर करते हैं वेरियस सोर्सेज से। हम देखते हैं कि कौन-कौन से सोर्सेज हैं, कहाँ से हम अपना फाइनेंस है जो रेज कर सकते हैं। लाइक हमें लोन लेने चाहिए या हमें शेयर्स इशू करने चाहिए। मतलब हमारे पास दो ऑप्शंस होते हैं, राइट। डेट का ऑप्शन भी होता है हमारे पास, debt means long term loans हो जाते हैं। इक्विटी मीन्स क्या हो जाता है, हमारी ओन्ड कैपिटल जिसमें हम शेयर्स इशू करते हैं, राइट। तो हम क्या करते हैं, अपने डेट या इक्विटी का डिसीजन लेते हैं। डेट या और इक्विटी की जो रेशो होती है उसे हम क्या बोलते हैं, कैपिटल स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं हमें डेट और इक्विटी की रेशो को, कैपिटल स्ट्रक्चर, या हम उसे डेट इक्विटी रेशो भी बोलते हैं। जब हम डेट और इक्विटी, ठीक है, डेट और इक्विटी की रेशो को डिसाइड करते हैं कि हमें डेट कितना लेना चाहिए, मतलब हमें लोन कितने लेने चाहिए, बाहर से फाइनेंस कितना एक्वायर करना चाहिए, या फिर हमें इक्विटी कितनी इशू करनी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, दोनों के मेरिट्स भी देखते हैं, डिमेरिट्स भी देखते हैं। क्योंकि कोई भी सोर्स है, चाहे वो डेट है, इक्विटी है, प्रेफरेंस शेयर है, कुछ भी है, ठीक है, कोई भी सोर्स है, उसके अपने ही मेरिट्स होंगे, उसके अपने डिमेरिट्स भी होंगे। तो इसके लिए एक सिंपल सा वे क्या है कि हम दोनों को अच्छी तरह से देखते हैं कि दोनों के क्या-क्या प्रोज हैं, दोनों के क्या-क्या कॉन्स हैं। लाइक आपको एक एग्जांपल देती हूँ, एग्जांपल देती हूँ आपको एक। मान लो हमारे पास दो अल्टरनेटिव हैं, alternative first and alternative second, ठीक है। हमें चाहिए इन्वेस्टमेंट, हमें चाहिए investment that is 1 lakh, clear. हमें 1 लाख की इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो हमारे पास क्या ऑप्शन है कि या तो हम फुली वो 1 लाख डेट से एक्वायर करें, या फुली 1 लाख वो हम इक्विटी से एक्वायर करें, या ये हो सकता है कि हम एक मिक्स बना लें, डेट और कैपिटल का एक मिक्स बना लें। लाइक कुछ अमाउंट हम इक्विटी से एक्वायर करें और कुछ अमाउंट हमें डेट से एक्वायर करें। फाइनेंसिंग डिसीजन में मेनली हमारा यही होता है कि हम एक डेट और इक्विटी का मिक्स लेते हैं, ठीक है, कैपिटल स्ट्रक्चर ऐसा लेते हैं, डेट और इक्विटी का मिक्स ऐसा लेते हैं जिसमें हमारी जो कॉस्ट है वो मिनिमम हो, कॉस्ट हमारी है जो वो मिनिमम हो, लो कॉस्ट हो और हमारे प्रॉफिट्स है जो वो ज्यादा हो। लाइक इस एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा अच्छे से। इन्वेस्टमेंट है जो हमारी वो मान लीजिए 1 लाख है और मान लीजिए कि ये जो सारी की सारी इन्वेस्टमेंट है ऑल रेज्ड थ्रू इक्विटी, सारी की सारी इन्वेस्टमेंट हम अल्टरनेटिव वन में इक्विटी से रेज कर रहे हैं, ठीक है। तो जो नेट प्रॉफिट है हमारा, नेट प्रॉफिट मैं इसमें बिफोर टैक्सेस ले रही हूँ, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस ले रही हूँ। नेट प्रॉफिट हमारा मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है, नेट प्रॉफिट ट्वेंटी थाउजेंड है। तो इस केस में हम रेट ऑफ रिटर्न कैसे कैलकुलेट करेंगे? रेट ऑफ रिटर्न कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं हम, net profit divide by equity, right. तो रेट ऑफ रिटर्न क्या होगी हमारी, नेट प्रॉफिट है हमारा ट्वेंटी थाउजेंड, इक्विटी है हमारी वन लाख इंटू हंड्रेड, राइट। तो आ जाएगा हमारा ट्वेंटी परसेंट। इस केस में जब हम सारी की सारी investment through equity shares acquire करते हैं तो हमारी जो रेट ऑफ रिटर्न होगी वो कितनी होगी, ट्वेंटी परसेंट। एंड जो हमारा सेकंड केस है, सेकंड केस में हम क्या करते हैं, हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, मान लीजिए हमारी जो इन्वेस्टमेंट है वो हमें कितनी चाहिए, वन लाख चाहिए। इस केस में हम क्या करेंगे, इक्विटी से भी एक्वायर करेंगे और हाफ जो हमारी इन्वेस्टमेंट हमें चाहिए वो हम डेट से एक्वायर करेंगे। मान लीजिए डेट है जो वो एट the rate nine percent है, उसमें हमें नाइन परसेंट इंटरेस्ट पे करना है, राइट। इक्विटी से फिफ्टी थाउजेंड एक्वायर कर रहे हैं और फिफ्टी थाउजेंड हम एक्वायर कर रहे हैं अपने डेट से। नेट प्रॉफिट इस केस में भी मान लीजिए हमारा सेम है, that is twenty thousand. Clear, net profit कितना है हमारा, ट्वेंटी थाउजेंड। पर जब हम डेट इशू करते हैं तो क्या है, जो डेट का इंटरेस्ट होता है, लाइक यहाँ पे हमारा इंटरेस्ट कितना आएगा, डेट का नाइन परसेंट के हिसाब से फिफ्टी थाउजेंड पर फोर्टी फाइव हंड्रेड आ जाएगा, राइट। हमारा जो इंटरेस्ट है वो कितना आ जाएगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तो जब भी हम डेट इशू करते हैं या हम कोई लोन वगैरह एक्वायर करते हैं तो जो इसका इंटरेस्ट होता है उस इंटरेस्ट को हम एज अ एक्सपेंस मानते हैं और अपने नेट प्रॉफिट से माइनस कर देते हैं, ठीक है। उसको हम एज अ एक्सपेंस मानते हैं और नेट प्रॉफिट में से माइनस कर देते हैं। तो हमारा जो नेट प्रॉफिट अल्टीमेटली बच जाएगा इक्विटीज के लिए वो कितना होगा, twenty thousand minus forty five hundred, that is fifteen thousand five hundred. तो इस केस में रेट ऑफ रिटर्न क्या होगी हमारी, रेट ऑफ रिटर्न क्या होगी इस केस में हमारी, fifteen thousand five hundred divide by fifty thousand, fifty thousand equity है यहाँ पे हमारी, इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो हमारा इसमें आ जाएगा thirty one, thirty one percent rate of return. तो देखिए हमने दो अल्टरनेटिव्स लिए, दोनों में हमें वन लाख इन्वेस्टमेंट चाहिए थी, इसमें भी और इसमें भी। इसमें हमने क्या किया, सारा इक्विटी से रेज किया और इसमें हमने क्या किया, फिफ्टी थाउजेंड इक्विटी से और फिफ्टी थाउजेंड डेट से रेज किया। पर इस केस में हमारी जो रेट ऑफ रिटर्न है वो ट्वेंटी परसेंट आ रही है और इस केस में हमारी जो रेट ऑफ रिटर्न है वो थर्टी वन परसेंट आ रही है। मतलब जरूरी नहीं है कि हर केस में ऐसा ही हो कि जितना ज्यादा हम डेट यूज करेंगे हमारी रेट ऑफ रिटर्न उतनी ज्यादा होगी, ये जरूरी नहीं है, ठीक है, ये जरूरी नहीं है। हमारा जो रेट ऑफ रिटर्न है, ठीक है, वो एक हद तक, लाइक हम कहते हैं कि किसी भी चीज की जो एक्सेस है वो बहुत बुरी होती है, राइट। तो किस एक हद तक जो हमारा रेट ऑफ रिटर्न है, जब हम डेट यूज करेंगे तो वो ज्यादा आएगा। बट अगर हम डेट बहुत ज्यादा यूज करने लग जाएँगे तो उससे क्या होगा कि जो हमारी एक्सपेंसेस है वो ज्यादा ही इंक्रीज हो जाएँगे, क्योंकि ये कोई गारंटी नहीं होती है बिजनेस में कि हमें प्रॉफिट होगा ही होगा, हमें लॉसेस भी हो सकते हैं, राइट। गारंटी नहीं होती है ना बिजनेस में कि हमें प्रॉफिट होगा ही होगा, हमें लॉसेस भी हो सकते हैं, हमें लॉसेस भी हो सकते हैं। इसलिए हमें जो डेट है वो एक हद तक यूज करना चाहिए। हम डेट और इक्विटी का ऐसा मिक्स यूज करना चाहिए जिसमें हमारी जो कॉस्ट है वो लो हो और प्रॉफिट्स हैं जो वो हाई हो। क्लियर है? नेक्स्ट डिसीजन है हमारा डिविडेंड डिसीजन। डिविडेंड डिसीजन में हमें क्या देखना होता है कि जो हमें प्रॉफिट्स हुए हैं उस प्रॉफिट का कितना पार्ट हमें खुद रखना है, कितना पार्ट हमें एज अ डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना है। इसका आपको एक एग्जांपल देती हूँ। मान लीजिए आपकी कोई शॉप है और आपको एक लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है, राइट। आपकी कोई शॉप है और आपको एक लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है, तो आप क्या करेंगे, उस एक लाख को अपने घर में यूज कर लेंगे या उस एक लाख को अपने शॉप में दोबारा से इन्वेस्ट कर देंगे, राइट। दो ही डिसीजन है, या तो आप क्या करेंगे उसको दोबारा इन्वेस्ट कर देंगे या फिर आप क्या करेंगे उसको यूज करेंगे। तो ये दोनों ही गलत हैं, क्योंकि आपको अपने बिजनेस के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए, राइट, और आपको अपने पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए। तो आप क्या करते हैं, एक रेशो बनाते हैं। आप देखते हैं कि आपकी बिजनेस की कितनी जरूरत है, ठीक है, आपकी शॉप को कितने पैसे की जरूरत है, आप उतना पैसा उसमें इन्वेस्ट करेंगे, और आपको घर के लिए कितनी जरूरत है, आप उतना पैसा अपने, आप उतना पैसा अपने घर ले जाएँगे। वही हमारे डिविडेंड डिसीजन में होता है। डिविडेंड डिसीजन में हम क्या देखते हैं कि हमारे, हमें जो प्रॉफिट हुआ है वो कितना हुआ है और उस प्रॉफिट का कितना पार्ट हमें as a dividend share holders को डिस्ट्रीब्यूट करना है और कितना पार्ट हमें एज अ प्रॉफिट हमारे पास रिटेन करके रखना है ताकि हम उसे बिजनेस में दोबारा से इन्वेस्ट कर सकें, राइट। मान लीजिए, मान लीजिए हमारे जो प्रॉफिट्स हैं वो वन लाख रुपीस के हैं, राइट, वन लाख रुपीस के हमारे प्रॉफिट्स हैं, तो हम क्या करेंगे, क्या कर सकते हैं हम इसमें, हम कह देते हैं कि जो हमारा बिजनेस है, राइट, ठीक है, बिजनेस में हमें कोई न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करना है या कुछ भी हमें अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं, उसके लिए हमें सेवेंटी थाउजेंड चाहिए, उसके लिए हमें सेवेंटी थाउजेंड रुपीज चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इस वन लाख में से सेवेंटी थाउजेंड को हम रिटेन कर लेंगे और बाकी का जो थर्टी थाउजेंड बचेगा, ठीक है, बाकी का जो थर्टी थाउजेंड है उसको हम as a dividend, as a dividend share holders में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। क्लियर?
आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि dividend decisions क्या होते हैं। dividend decisions में मेनली हमें कौन कौन से क्वेश्चंस के आंसर्स मिल जाते हैं, like should we should the dividend be paid at all, क्या हमें सारे का सारा profit as a dividend distribute करना चाहिए, या फिर हमें कितना प्रोपोर्शन है उसका, ठीक है, कितना प्रोपोर्शन है हमारे प्रॉफिट का जो हमें शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, या कितना प्रोपोर्शन हमें अपने पास रखना चाहिए, या हमें डिविडेंड है वो कब पे करना चाहिए, at the end of financial year पे करना चाहिए, या हमें इंटरिम डिविडेंड पे करना चाहिए, या फिर हमें डिविडेंड है जो वो कैश में पे करना चाहिए, या फिर हमें डिविडेंड है जो वो बोनस शेयर में पे करना चाहिए। मतलब जब हम dividend decisions ले, लेते हैं तो हम बहुत सारे क्वेश्चंस देखते हैं, हमारे माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, हम बहुत सारे सिचुएशंस को देखते हैं, कंडीशंस को देखते हैं, फिर जो बेस्ट होता है उसके हिसाब से हम डिविडेंड के जो डिसीजंस है वो लेते हैं। dividend decisions के ऊपर हमारा फुल चैप्टर आएगा dividend decisions, उसमें हम पूरा थोरोली पढ़ेंगे कि जो dividend decisions हैं वो कैसे लिए जाते हैं। I hope आप सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा जो हमारे functions of finance हैं वो क्या क्या हैं, कि investment decisions क्या क्या होते हैं, financing decisions क्या होते हैं, dividend decisions क्या होते हैं, इनको कैसे लिया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को हमारे को, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching.